Lubna Ki Rasoi में आज हम बनाने जा रहे हैं urad dal ka vada। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। अब आपको इसे खाने के लिए market में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने रसोई में भी इसे बना सकते हैं। तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं Lubna Ki Rasoi में urad dal ka vada कैसे बनाते हैं। चलिए, वड़ा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कटोरी उड़द की दाल ली है और उसी कटोरी का वन थर्ड मूंग की दाल ली है। आप दोनों दालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अच्छे से धो लीजिए दो तीन पानी से। उसके बाद ओवरनाइट इसको फुला के रख दीजिए। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने इस कटोरी से इस दाल को लिया है। अच्छे से धो के ओवरनाइट मैं इसको फुला दी हूँ। ये हमारी फूली हुई दाल है। यहाँ पर मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तीन हरी मिर्चें ली हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा है, करी लीव्स है और धनिया पत्ती है जिसको मैंने चॉप कर लिया है। जब मैं अपनी दाल को पीसूँगी तब उसमें मैं मिर्ची और अदरक को साथ में पीस लूँगी। पीसने के बाद हम उसमें प्याज, धनिया पत्ती और करी लीव्स को ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं अपनी पीसी हुई दाल को अच्छे से फेंट लूँगी। आपको बहुत अच्छे से फेंटना है ताकि जब तक ये हल्की हो जाए। अब अच्छे से फेंटने के बाद आधे घंटे के लिए इसको मैं रख दूँगी। अब आधे घंटे के बाद अब मैं अपनी दाल में चॉप की हुई प्याज, चॉप की हुई धनिया और चॉप की हुई करी लीव्स को डाल देती हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड कीजिए। अब गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ाएँगे। उस पर ज़्यादा ही ऑयल हमको रखना है ताकि हम अच्छे से हम अपना वड़े को फ्राई कर सकें। अब गैस की आंच को हाई करना है जब तक हमारा ऑयल अच्छे से गर्म नहीं हो जाता। जैसे ही हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम आँच को मीडियम कर देंगे। अब हम इसमें अपने वड़े को तलते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी ली है जिसका बेस फ्लैट है। अब उसके बॉटम में मैंने पानी लगा दिया है और वड़ा के बैटर को मैं रख देती हूँ, बीच में होल कर देती हूँ और धीरे से ऑयल में डाल देती हूँ। इस तरह से हमारे जो वड़े हैं बिल्कुल market जैसे बनेंगे। अगर आपसे वड़ा market के शेप में नहीं बनता है तो आप इस मेथड से वड़े को बना सकते हैं। गैस की आंच को मैंने मीडियम रखा है। ज़्यादा तेज़ आंच करेंगे तो हमारे वड़े अंदर से कच्चे रह जाएंगे और ऊपर से जल्दी ही गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे। हमें अपने वड़ों को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, लेकिन आप मीडियम आंच रखेंगे तो अंदर तक वड़े पक जाएंगे और अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं अपने वड़ों को किस तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर रही हूँ। आपको इसी तरीके से फ्राई करना है। धीरे धीरे आप कटोरी की हेल्प से अपने वड़े बनाते जाइए और जैसे ही गोल्डन ब्राउन होते जाएगा आप उसे अपनी करछी या चम्मच की हेल्प से उसे उठा लीजिए। ज़्यादा ये ऑयली नहीं होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने सारे वड़ों को फ्राई कर लिया है। आप इसे नारियल की चटनी के साथ ले सकते हैं या फिर कोई भी ग्रीन चटनी बना सकते हैं। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और Lubna Ki Rasoi channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। अपना ख्याल रखें। Bye bye.